प्रचंडर ओलिले चालेको नया सत्ता समिकरनले प्रदेसरुमा तरंग पैदा भईकोछा। अहिले प्रदेसमा धमाधम, राजिनामा, बर्खास्तीर, समर्थन, फिर्थाको काम भईरहेकोछा। नया गठबंदन को असर प्रदेश सरकार मा देखिन थालेको हो कुन-कुन प्रदेश मा की भयता। सुरुमा कुरागरों कनाली प्रदेश को। कनाली प्रदेश सरकार का कांग्रेस का तीन जना मंत्री डे राजिनामा दीशके का छन। आर्थिक मामिला तथा योजना मंत्री बेदराज सिंग, उद्योक परेटन बन तथा बाताबरण मंत्री कृष्ण बहादुर बीसी रा सामाजे विकास मंत्री खडग बहादुर पोक्रेलले मंगल बारने मुख्य मंत्री राजकुमार सर्मा समक्ष सम्युक्त रूपमा राज मंत्री बर्खास्त बहादुर शाहले दुई जना मंत्री राज्य मंत्री लाई बर्खास्त गरेका हुन। आज बुदबार गंडकी प्रदेश मां हल चला आयकुछा। जाली लाई बर्खास्त गरेका थी। समर्थन फिर्थालिये संगई पाटी बाट सर्कार्मा सहबागी दुई जना मंत्री ले आजने राजिना मा दिने छन। मावादिले समर्थन फिर्थालिये पसे अब मुख्य मंत्री चौधरिले 33 भित्र प्रदेश सभामा विश्वास को मत लिनुपर्ने हुन्छा। एता केंद्र मा सत्ता समिकरन परिवर्थन भाई संगई बागमती प्रदेश मा पनी एसको असर परेकुछा। बागमती प्रदेश सरकारमा रहेको नेपाली कांग्रेस बाहिरी ने निस्चित भाईकुछा। केंद्र को सम्भिकनन फेरिये संगई प्रदे सरकार बात कांग्रेस का छजना मंत्री हरू बाहिरी ने तयारी भाय को हो। स्वई अनुसार आज कांग्रेस पात सरकार मा गय का मंत्री हरूले सामही कुरुप मा राजिना माको तयारी गरेका छन।